तो माय डियर स्टूडेंट, ये है BA fifth semester Hindi के फर्स्ट पेपर का पूरा का पूरा Model Paper, question paper. जो जो भी स्टूडेंट B.A fourth semester को पास करके B.A fifth semester में जाएंगे तो उनको बीए में, अ, हिंदी का पेपर देना पड़ेगा। और यहाँ पर हिंदी के दो पेपर होंगे, पहला पेपर दूसरा पेपर, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा Model Paper है, फर्स्ट पेपर यानी कि पहले Model Paper का, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है। इस Model Paper से, इस question paper से आपको पता चलेगा कि आपकी परीक्षा जो लगी है आने वाले दिनों में जब भी होगी तो उसमें Model Paper किस प्रकार का आएगा, question paper किस प्रकार का आएगा, ठीक है, उसमें क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जाएंगे और ऐसे कौन से क्वेश्चन जो बार बार रिपीट हुए हैं वो जानकारी आपको मिलेगी। ऐसा ही पेपर मिलेगा जब आप परीक्षा देने जाएंगे, ठीक है। प्रीवियस ईयर यानी कि पिछले साल का ये पूरा का पूरा Model Paper है 2023 और 24 के सेशन का, आप लोग प्रूफ के तौर पर देख ही सकते हैं, ठीक है। B.A fifth semester है, सब्जेक्ट आपका हिंदी लिटरेचर यानी कि हिंदी है, हिंदी साहित्य, और प्रश्न पत्र question paper का नाम है साहित्य शास्त्र और हिंदी आलोचना, और ये है फर्स्ट पेपर, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। काफ़ी सारे क्वेश्चन इस Model Paper से आपकी भी परीक्षा में आएंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। और इसी तरह को दो घंटे का समय लिखा होगा, पचहत्तर का पूर्णांक होगा, और यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश दी जाती हैं कि भैया कितने क्वेश्चन करना है और उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, ये जानकारी यहाँ पर लिखी होती है, इसको पढ़ लेना है, देन उसके बाद क्वेश्चन का उत्तर देना है, क्योंकि इसी हिसाब से देंगे तब आपको सही और, अ, सही नंबर मिलेंगे। और साथ साथ में आपको सही टाइम पे, सही टाइम का मतलब ये होगा कि दो घंटे के अंतराल ही आप पूरा पेपर हल कर पाएंगे, वरना टाइम ओवर हो जाता। आप बोलते हैं कि सर टाइम ओवर हो गया, क्वेश्चन का तो उत्तर मालूम था लेकिन समय नहीं था, तो ये एक्सक्यूज ना रह जाए, इसलिए आप दिशा निर्देश जरूर पढ़ें। तो सबसे पहले अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन आएंगे, यहाँ पर लिखा है कि कितने क्वेश्चन करना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, कितने नंबर दिए जाएंगे, लिखा है, पढ़ लीजिएगा। तो पहला प्रश्न है अति लघु उत्तरीय का कि भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या कितनी है, नाम लिखिए, ठीक है। तो भरत मुनि जो कि प्रमुख, अ, विद्वान हैं, के अनुसार रसों की संख्या कितनी है और उन रसों की संख्या कितनी बताई है और उनके नाम क्या हैं, ठीक है। तो उनका नाम लिखना ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। भरत मुनि से जुड़े जुड़े करीब करीब आपकी परीक्षा में दो तीन प्रश्न तो आएंगे ही आएंगे, तय हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत बड़ा, आ, ये टॉपिक्स है भरत मुनि से जुड़े क्वेश्चन परीक्षा में दो तीन तो आते ही हमेशा, ठीक है। तो अभी तो इस वीडियो में हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट कराएंगे और आपको दिखाएंगे किस प्रकार का पेपर आता है, उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आए। बाकी इन सभी का उत्तर, उसकी जानकारी कहाँ पर, मतलब कि इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा उसकी जानकारी हम आपको भी दे देंगे, लेकिन क्वेश्चन तो जान लीजिए कौन-कौन से महत्वपूर्ण है। ये वाला महत्वपूर्ण है। दूसरा है कि काव्य गुणों की, ए, संख्या कितनी है और सभी को नाम सहित स्पष्ट कीजिए, मतलब कि काव्य गुणों की संख्या लिखना कितनी है और उनके नाम कौन-कौन से। तो हालांकि हमेशा तो नहीं आता, लेकिन अस्सी प्रतिशत उम्मीद है कि प्रश्न फंस सकता है, तो नोट कर लीजिए इसको भी, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि रूपक के प्रमुख भेद बताइए, ठीक है, या फिर रूपक के प्रमुख भेदों का नाम लिखिए। रूपक वही रूपक अलंकार की ही बात हो रही है, ठीक है, उसके बारे में लिखना है।
इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हमेशा तो नहीं फंसता लेकिन इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। अगला है कि काव्य हेतु क्या है। काव्य हेतु महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये फंसेगा और इसका अर्थ समझाइए, इंपॉर्टेंट ही आएगा। और अगला जो है रीत सिद्धांत के प्रवर्तक का नाम लिखिए। और रीत सिद्ध, रीत, ठीक है, सिद्धांत, ये सब कॉमन क्वेश्चन है जिनसे क्वेश्चन पूछे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इस Model Paper में पांच अति लघुत्तरीय क्वेश्चन दिए गए हैं, जिसमें से लगभग लगभग सभी के सभी महत्वपूर्ण हैं आपके एग्जाम के नज़र से। तो इन सभी का उत्तर आपको तैयार कर लेना है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये फंस सकते हैं और इनका उत्तर कहाँ पर मिलेगा उसकी जानकारी भी हम आपको दे दे रहे हैं। पहले क्वेश्चन जान लीजिए महत्वपूर्ण वाले। फिर खंड बा में आ जाएंगे। खंड बा में आपको अति लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने, सॉरी लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। यहाँ पर पूरी दिशा निर्देश लिखी है कि कितने क्वेश्चन करना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, ये पूरी जानकारी यहाँ पर लिखी गई है, इसको पढ़ लेना है, फिर उस उत्तर देना है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना है। तो लघु उत्तरीय का पहला प्रश्न है कि काव्य प्रयोजन क्या है, उदाहरण सहित परिभाषित कीजिए। एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। काव्य प्रयोजन बहुत ही महत्वपूर्ण, हमेशा फंसता है, इस बार भी फंसेगा, नोट कर लीजिए। उसके बाद अगला है कि शब्द शक्तियों को, शब्द शक्तियों को अर्थ और उदाहरण सहित परिभाषित कीजिए। कम उम्मीद है आने की, तो आप इग्नोर कर सकते हैं। और अगला प्रश्न है कि मनोविश्लेषणवाद क्या है, स्पष्ट कीजिए। ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए सत्तर प्रतिशत महत्वपूर्ण है और बाकी तीस परसेंट उम्मीद नहीं कि आएगा, सत्तर प्रतिशत उम्मीद है कि आ सकता है, ठीक है। उसके बाद अगला जो प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त, वो है कि नई समीक्षा को परिभाषित कीजिए। ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है, हालांकि नब्बे प्रतिशत उम्मीद है क्योंकि ये प्रश्न कई बार फंसा है, तो इस बार भी हो सकता है आपकी परीक्षा में आए, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि रामचंद्र शुक्ल जी की आलोचना दृष्टि क्या है, विस्तार से समझाइए। यानी कि जो प्रमुख लेखक और कवि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं, जो आलोचना एक आ, आप लोग नाम सुना तो ही होगा, एक कृत मतलब कि विधा है, जैसे कि आलोचना, कहानी, उपन्यास, नाटक, ये सब विधाएं हैं। तो इसी तरह रामचंद्र शुक्ल की आलोचना दृष्टि क्या है, यानी कि इन्होंने किसी चीज़ की आलोचना की है, उन उस चीज़ को इन्होंने किस नज़रिए से या फिर किस हिसाब से अपनी भाषा में व्यक्त किया है उस चीज़ को, उसके बारे में लिखना है, ठीक है। उसके बाद काव्य का स्वरूप। काव्य का मतलब आप लोग समझते हैं, काव्य का मतलब होता है रचना, कृति या फिर कविता, ठीक है। तो काव्य किसी भी रचना का या किसी भी कविता का स्वरूप आपको बताना है कैसा होता है, और उसका अर्थ प्लस परिभाषा, ये आपको लिखना है। महत्वपूर्ण प्रश्न है। मार्क्सवाद क्या है? मार्क्सवाद भी एक आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि हमेशा फंसता है, तो नोट कर लीजिए, ये भी महत्वपूर्ण है। और इन सभी प्रश्नों का उत्तर अभी हम आपको बता देंगे कहाँ पर मिलेगा, ठीक है, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है।
उसके बाद आ जाएँगे हम खंड सा की ओर, जहाँ पर आपको दीर्घ उत्तर, जिनको आप लोग विस्तृत उत्तर बोलते हैं, वो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। यहाँ पर सेम टू सेम इसमें भी पूरी दिशा निर्देश दी गई है कि भैया लघु उत्तरीय जो प्रश्न करना है उसका आ, उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, उसके लिए आपको कितने नंबर दिए जाएँगे प्रति प्रश्न का उत्तर देने पे, ये पूरी दिशा निर्देश लिखी होती है। इसको पढ़ लेना है तभी आपको आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ना है, ठीक है। और लघु दीर्घ उत्तरीय का पहला प्रश्न है कि अलंकार सिद्धांत का अर्थ, परिभाषा एवं उदाहरण सहित विस्तृत वर्णन कीजिए। लेवल का प्रश्न है क्योंकि भाई लघु भी दीर्घ उत्तरीय का है और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दो ही प्रश्नों का उत्तर देना है और प्रति प्रश्न का उत्तर देने के लिए आपको पंद्रह नंबर निर्धारित है यहाँ पर। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, अलंकार सिद्धांत यानी अलंकार के बारे में लिखना है, फिर इसकी परिभाषा लिखना है, फिर उदाहरण भी देना है और उसको डिटेल में लिखना है। कम से कम आपको ढाई से तीन पेज में इसका उत्तर देना है, तभी आपको पूरे नंबर दिए जाएँगे, यानी कि पंद्रह नंबर। उसके बाद अगले प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है अरस्तु। तो अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत को उदाहरण देते हुए सिद्ध कीजिए। तो अरस्तु से भी जुड़ा क्वेश्चन एक आधा आपको परीक्षा में देखने को मिल सकता है, वो लघु उत्तर में भी आ सकता है, दीर्घ उत्तर में भी आ सकता है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, लेकिन आएगा जरूर। ओके, नोट कर लीजिए। उसके बाद हम आ गए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि रस सिद्धांत का अर्थ और परिभाषा एवं उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। ये भी आप सभी के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। रस सिद्धांत ये कई बार परीक्षा में फंस चुका है, नोट कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट इस बार भी फंसेगा। इसकी अर्थ, उसका परिभाषा और उदाहरण ये सब आपको लिखना पड़ेगा, क्योंकि आपको ढाई से तीन पेज में लिखेंगे तभी आपको पंद्रह नंबर दिए जाएँगे। हालांकि यहाँ पर आपको कितने क्वेश्चन देंगे, चार, लेकिन चार में से सिर्फ दो ही का करना है जिनके बारे में आपको अच्छे से जानकारी है कि हम इसके बारे में अच्छे से लिख सकते हैं, उन्हीं दो प्रश्नों को सिलेक्ट करके नंबर डाल दीजिएगा, ठीक है। लिख दीजिएगा जैसे कि खंड दीर्घ उत्तरीय तीन का खा लिखना तो खा हेडिंग डाल के क्वेश्चन लिख दीजिएगा कि अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत, नीचे उत्तर लिख दीजिएगा, ठीक है। तो ये भी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, रस सिद्धांत वाला और अलंकार सिद्धांत वाला, ठीक है। उसके बाद आ गया रिचर्ड्स का संप्रेषण सिद्धांत को उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। तो रिचर्ड्स आप सभी को मालूम कौन है, रिचर्ड्स एक प्रमुख विद्वान हैं, ठीक है, और प्रमुख राजनीतिज्ञ समाजशास्त्री भी हैं। तो इन्होंने संप्रेषण जो होता है, ठीक है, उसके सिद्धांत के बारे में आपको बताना है। यहाँ पर जो संप्रेषण है, संप्रेषण थोड़ा आपको ना समझ में, मैं बता दे रहा हूँ संप्रेषण क्या, संप्रेषण क्या है। संप्रेषण मतलब कि किसी चीज़ को अपनी बात कहना या फिर किसी बात को सुनना प्लस अपनी व्यक्त, अपनी बात को व्यक्त करना और दूसरी बात को समझना, दूसरे की बात को समझना, अपने आप को व्यक्त करना, ठीक है, दूसरे बात, दूसरे लोगों की बात को या फिर दूसरे लोगों को समझना, ठीक है, अब बोलना या सुनना, ये सब आता है संप्रेषण के अंतर्गत, ठीक है। तो इसके बारे में आप लिखेंगे जो कि रिचर्ड्स, जो कि प्रमुख विद्वान हैं, इनके अनुसार आपको लिखना है, इन्होंने क्या बताया है। तो एक महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साबित हो सकता है, हालाँकि हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं, लेकिन कभी कदार आया है, इसलिए बोल रहा हूँ तैयार कर सकते हैं। तो ये रहा पूरा का पूरा Model Paper question paper. जब भी आप परीक्षा देने जाएंगे तो कुछ इसी प्रकार का आपको Model Paper question paper देखने को मिलेगा B.A 5th Semester के फर्स्ट पेपर का। तो इसमें दिए गए सारे क्वेश्चन का उत्तर अगर आपके पास समय है तो बिल्कुल तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। और इन सभी का उत्तर अभी तो सीरीज क्वेश्चन बैंक शायद नहीं आई होंगी, अगर आ गई हैं तो आप सीरीज में क्वेश्चन बैंक में उसमें से ढूंढ के इन सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार कर लीजिएगा। अगर वो भी नहीं खरीदना चाह रहे हैं तो इंटरनेट पे गूगल पे इसमें दिए गए सभी प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा, ठीक है। जैसे आप डालेंगे कि भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या, जैसे उत्तर आ जाएगा, तो उनको पढ़ लीजिएगा, उसके बाद स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि उसको बाद में भी आप लोग गैलरी में सेव हो जाएगा स्क्रीनशॉट, तो आप बाद में भी पढ़ते रहेंगे। इस तरह इन सभी प्रश्नों का उत्तर आप इंटरनेट के माध्यम से तैयार कर सकते हैं, वो अगर आप सीरीज क्वेश्चन बैंक नहीं लेना चाह रहे हैं, ठीक है। तो इनमें दिए गए सभी प्रश्नों का उत्तर अगर आप अच्छे से तैयार कर लेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। अगर सभी नहीं तैयार करना चाह रहे हैं तो जो जो मैंने आपको बताया कि ये आपको परीक्षा में ज़रूर देखने को मिलेंगे, इनके आने की ज़्यादा उम्मीद है, तो उन सभी प्रश्नों का उत्तर तो आपको ज़रूर से ज़रूर तैयार कर लेना है। मैं आपको भरोसा दिला रहा हूँ कि इसी Model Paper में जो जो मैंने क्वेश्चन बताए हैं या फिर सभी प्रश्नों का उत्तर अगर आप तैयार करते हैं तो कम से कम आपको 20 से 25 नंबर की हेल्प मिल जाएगी, कम से कम की बात कर रहा हूँ, आप लोग खुद ही देख लीजिएगा जब पेपर होगा तो, ठीक है। तो अभी से तैयारी करते रहेंगे ना तो आपका बार बार पढ़ते रहेंगे, तैयारी करते रहेंगे तो रिवीजन हो जाएगा और बाद में आपको एग्जाम के समय समस्या नहीं आएगी, ठीक है। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह के सभी सब्जेक्ट के Model Paper, question paper, most important question हम आपको बताते रहेंगे। आज की इस वीडियो में तो हम आपको सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट कराए हैं, बाकी आने वाले दिनों में इन सभी का उत्तर भी आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करूंगा, विद पीडीएफ भी दूंगा, नोट्स पूरी, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तैयारी यहीं पर आप सभी की होगी। बाकी कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछें और मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो के साथ। जय हिंद।